हमें बहुत प्राब्लम्स फेस करना पड़ रहा है हमारा आगे क्या होगा हम क्या खाएंगे क्या हमारा जिंदगी में केरियर होगा हमारा जौब का क्या होगा हम बाहर ही नहीं जा पारे पर यह यह सारे जो संदिग्दाएं हमारे प्रॉब्लम से यह तब ही होगा अगर हम जिन्दा हैं जिन्दा रहने के लिए प्लीज अपने घर पे रहिएगा यह एक नया वाइरस है जिसमें बहुत ही ज़्यादा इगो है अगर जब तक आप घर से बाहर नहीं जाएंगे यह आपके घर नहीं आने वाला तो आप घर में रहें, सुरक्षित रहें विदेश से आना कोई अपराद नहीं है दो अफ़ते तक घर में रहें, अपनों की जान बचाईए अनवश्यक वाग गलत इस्तमाल मास्का ना करें खुद को सरदी जुखाम होने पर ही मास्का इस्तमाल करें N95 मास्का उपयोग सिफ हेल्थ क्या वर्कर के लिए है कि रपया घर पे सुरक्षित रहें और सेफ रहें जो हमारे देश के बुजूर्ग है उनको सबसे जादा कोरोना के बिमारी से खत्रा है क्योंकि उनका इम्यून सिस्टम वीक है उनको बहुत सारे बिमारी पहले से ही है तो उन लोग को जरूर घर के अंदर रहना चाहिए जो यंग जनरेशन है उनसे हगिंग ना करें वो सोशल डिस्टेंस मेंटें करें सोशल डिस्टेंसिंग या एक दूसरे से दूर रहना को स्ट्रिक्ली फॉलो करें साकि हम आप और सारे स्वस्त रह सकें अगर आपको साधरन खासी असर दी है और आपने विदेश यात्रा नहीं किया है या ऐसे व्यक्ति से जो विदेश यात्रा करके आया है उसे संपर्क में नहीं है जा और या आप को इसे संपर्ख में नहीं हैं, तो आपको डरगने की जुरुरूरत नहीं है, आपको कोई जांच की जुरुरूरत नहीं है, आप घर में रहिये, शुरक्षित रहिए। इस महामारी के समय में हम ये सब हमें मालूम है कि दुनिया भर विश्व भर में कितने मौते हो रही है और ये हजारों की ताइदाद में हो रही है और हम लोग मैं ICO में होते हुए मुझे ये जानकारी है कि कई सारे मौते ICO में भी होती हैं ICO के बावजूद भी तो हमें अपने ICO पर प्रेशर नहीं डालना चाहिए और इस महामारे में अगर ICO पर कम दबाव हो और अगर मरीजों को बिलकुल कीक इलाज का कोई भी चांस है तो मैं आपसे विंती करती हूँ कि आप लोग सब घरों में रहें और अपने हाथ की सवाई का जरूर ध्यान दें बिना डॉक्टर के prescription के दवाया खुद ना लें, hydroxychloroquine, chloroquine, azithromycin और antiviral medicines बिना prescription के अपने आप से ना लें सबसे अच्छी medicine आपके लिए है, आप घर में ही रहें ये आपके लिए सबसे अच्छी दवा होगी जो लोग करोना वाइरस से इंफेक्ट हो जाते हैं, उसमें से कुछ को इंटेंसिव केर यूनिट में भरती करना पड़ता है, जब उनकी हालत कराब हो जाती है। हम चाहते हैं कि आप 21 दिन घर रहिए, सेफ रहिए और इंटेंसिव केर में भरती होने से बचिए। कोरोना वाइरस खासी और छींक की डॉपलेट्स के माधियम से एक से दूसरे में फैलता है। ये डॉपलेट्स एक मीटर से जाधा ट्राविल नहीं करती हैं, इसलिए सोशल डिस्टेंसिंग बहुत जरूरी है, घर रहिए, सुरक्षित रहिए। इस मुश्किल वक्त से हम जल्दी ही निकल पाएंगे, मैं आप से अनुरोद करता हूँ कि आने वाले हपतों में परिवार के साथ समय बिताएं, घर के काम में हाथ बटाएं, म्यूजिक सुनें, योगा करें, मेडिटेशन करें, एक्सेसाइज करें और एक अच्छी नीन ल रहे हैं, लापरवाही ना करें, घर रहें, अपने परिवार की सुरक्षा के लिए घर पे ही रहें, बमारी को बढ़ाने का कारण ना बने